आज अगस्त महीने का अंतिम दिन है और कल से नए महीने की शुरुआत हो जाएगी। ऐसे में महीने के पहले तारीख को एक तो आपके हाथ में सैलरी आएगी तो दूसरा आपको ये चिंता भी रहेगी कि इस महीने आपके कितने खर्च होने वाले हैं और कितने पैसे आप इस महीने में बचा पाएंगे। इसके लिए ये जानना बेहद ही ज़रूरी है कि सितंबर महीना आपके लिए खर्चीला होने वाला है या फिर आपकी बचत होने वाली है, कितने पैसे आप इस महीने में बचा पाएंगे। और इसके लिए ये खबर देखिए। तो हम आपको बता दें कि आने वाला महीना यानी कि कल से जो सितंबर महीने की शुरुआत हो रही है, इसमें कई सारे नए नियम और कई चीजों में बड़े बदलाव किए गए हैं। आगे खबर में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से कहीं आना जाना हो या फिर आपको कोई इंश्योरेंस कराना हो, नेशनल पेंशन स्कीम हो या फिर बात घर खरीदने की हो, हर चीज में कई बड़े बदलाव हुए हैं। घर के खर्च से लेकर आपके किचन के सिलेंडर तक के दाम में क्या कुछ बदलाव कल से आपको देखने को मिलेगा, सारी जानकारी आपको आगे खबर में हम विस्तार से देंगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बैंक से लेकर टोल टैक्स, प्रॉपर्टी इंश्योरेंस, खाने पीने की चीजें हो या फिर पेंशन, गाड़ी खरीदना हो या फिर घर खरीदना हो या फिर घर में खाना पकाने के लिए सिलेंडर ही की क्यों ना बात हो, सब कुछ में अब बदलाव कल से आपको देखने को मिलेगा। आज अगस्त महीने का आखिरी दिन है और कल से नए महीने की शुरुआत हो जाएगी, जिसमें कई तरह के बदलाव आपको देखने को मिलने वाले हैं, जिसका सीधा असर आपकी जेब पर पड़ेगा। जहां गैस सिलेंडर की कीमतों में भी बढ़ोतरी कल से हो सकती है, क्योंकि हर महीने की पहले तारीख को अगर सबसे ज्यादा किसी चीज पर असर पड़ता है तो वो है सिलेंडर। जी हाँ, इस बार भी सिलेंडर के दामों में बढ़ोतरी के कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन और भी कई ऐसे बदलाव हैं जो आगे हम आपको बताएंगे। तो शुरुआत हम टोल टैक्स से करते हैं। आपको बता दें, अगर आपको छोटे वाहन जैसे कि कार या कोई भी चार पहिया छोटे वाहन लेकर यमुना एक्सप्रेस से होकर गुजरेंगे तो वहां पर आपको अब ज्यादा टोल टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप छोटी गाड़ी के मालिक हैं तो फिर आपको यमुना एक्सप्रेस से जब आप गुजरेंगे तो वहां आपको 30 किलोमीटर प्रति के 10 पैसे ज्यादा का भुगतान करना पड़ेगा। तो वहीं जो कमर्शियल बड़े वाहन हैं उनको बावन पैसे ज्यादा टोल टैक्स के तौर पर अब देना होगा। तो वहीं अगर आप पंजाब नेशनल बैंक के ग्राहक हैं तो फिर आपको आज ही यानी कि 31 अगस्त को अपनी केवाईसी को अपडेट करा लेना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर कल से आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है, यानी कि आपको अपने अकाउंट का इस्तेमाल जब करना होगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए आप आज ही जाकर अपने केवाईसी को अपडेट कराइए। बात अब हम बीमा पॉलिसी के प्रीमियम में कटौती की करेंगे। तो आपको बता दें कि अब प्रीमियम पॉलिसी का प्रीमियम कम हो जाएगा। आईआरडीएआई की ओर से मिल रही जानकारी के मुताबिक इंश्योरेंस के नियमों में कई बदलाव किए गए हैं, जिसके बाद ग्राहकों को 30 से 35 फीसदी की जगह अब बस बीस फीसदी ही कमीशन अपने एजेंट को देना पड़ेगा। अगर आप पहले अपने एजेंट को 30 से 35 फीसद कमीशन देते थे, लेकिन अब आपको 20 फीसद ही अपने एजेंट को कमीशन देना है। इससे लोगों का प्रीमियम कम हो जाएगा। तो वहीं अगर आप घर खरीदने की सोच रहे हैं तो इस प्लान को हम कहेंगे कि इस महीने रहने दीजिए, क्योंकि अब आपको घर खरीदने में ज़्यादा पैसे खर्च करने होंगे। सरकार ने गाजियाबाद में सर्किल रेट की कीमतों में इजाफा करने का फैसला किया है। सर्किल रेट की कीमतों में दो से चार फीसदी तक इजाफा के बाद अब प्रॉपर्टी के बढ़े हुए सर्किल रेट कल से लागू हो जाएंगे, जिसके बाद अब आपको घर खरीदना महंगा पड़ेगा। तो घर के बाद बारी आई गाड़ी की, उसके पहले हम आपको बता दें कि बाकी शहरों में भी घर के दाम अब बढ़ जाएंगे आने वाले महीने में, तो आप सोच समझ कर आगे कोई भी कदम उठाइएगा। बाकी अब बात हम गाड़ी की करते हैं तो ऑडी कंपनी ने अपने सभी मॉडल की कारों को महंगा कर दिया है और इस महीने से आपको इस कंपनी की कार खरीदने के लिए ज़्यादा पैसे चुकाने होंगे। दो दशमलव चार प्रतिशत का इजाफा ऑडी कार के दामों में की गई है, जो कि एक सितंबर से नहीं बल्कि बीस सितंबर से लागू हो सकती है। और अब अगर हम एलपीजी सिलेंडर के दाम में, जो कि हर महीने लोगों को इंतजार रहता है क्योंकि हर इंसान को पैसे बचाना पसंद होता है, तो आपको बता दें कि कल से एलपीजी सिलेंडर के दाम में बदलाव होंगे। जैसा कि हर महीने की पहले तारीख को एलपीजी सिलेंडर के दाम में बदलाव हमें देखने को मिलता है, इस बार भी वो देखने को मिलेगा। और ऐसा माना जा रहा है कि एक सितंबर से पेट्रोलियम कंपनियां एलपीजी सिलेंडर की कीमत को रिवाइज कर सकती हैं और दाम घट सकते हैं। तो कुछ रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है कि इसमें इजाफा भी हो सकता है। तो बस कल का इंतजार कीजिए और उसके बाद अपने पॉकेट मनी पर ये डिसीजन लीजिएगा कि वो बचेगा या फिर इस महीने में आपके खर्च बढ़ेंगे। बाकी कुछ बदलाव थे जो इस महीने होने वाले हैं, तो हमने सोचा आपको बताया जाए। बाकी आप अपनी राय बताइए बढ़ती हुई महंगाई को लेकर, क्योंकि बात घर को खरीदने की हो या सिलेंडर गैस की हो, हर चीज़ के दाम में कहीं ना कहीं बढ़ोतरी ही हुई है। इसी को मद्देनजर रखते हुए अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।